हम लोगों के मन में हमेशा डाउट रहता है कि सोना कौन सा महीने में कौन सा दिन खरीदना चाहिए। आज के इस वीडियो में पूरा डाउट क्लियर होने वाला है। हिंदू संस्कृत के अनुसार सोना खरीदने का जो महीना है, यानी सोना खरीदने का जो दिन है, साल में एक ही दिन सबसे बड़ी तरह से मान मान्य किया जाता है या माना जाता है, वो है कि धनतेरस। धनतेरस के दिन आप बेझिझक सोना खरीद सकते हैं। और भी बहुत सारे लोग, बूढ़े बुजुर्ग सभी लोग मानते हैं कि धनतेरस एक ऐसा दिन है, उस दिन पर सोना खरीदने से शुभ होता है। धनतेरस और दिवाली के दिनों में सोने की मांग बहुत अधिक होती है, इसीलिए धनतेरस के दिन और दिवाली के दिन सोने की मांग बहुत बड़ी होती है। बड़ी मात्रा में लोग सोना खरीदते हैं। धनतेरस के दिन या दिवाली के दिन आप सोना खरीद सकते हैं। इसमें आपका इन्वेस्टिंग और पहनने का जो मन है वो पूरा दोनों एक साथ पूरा हो जाएगा। तो आप हमेशा कोशिश करिए कि धनतेरस के दिन सोना खरीदा जाए या दिवाली के दिन सोना खरीदा जाए। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए। इसी तरह हमारा और कुछ भी अगर मन में आपका डाउट है, क्वेश्चन है, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार दोस्तों।